हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं आई आपको बताने वाला हूँ अच्छी नीन के लिए क्या करना चाहिए जब हमारी नीन अच्छी होती नहीं है तो दूसरे दिन हमें बहुत थकान सी महसुस होती है ओबासी आती है काम में मन लगता नहीं है काम करने के समय नीन सी लगती रखिए फ्रेश नहीं लगता उत्सा नहीं रहता काम में और कुछ भी करना बोज़ लगता है ऐसा कहा जाता है कि ऐसा एक सेंटिफिकली स्टडीज है उसमें ऐसा बताया गया है कि चे से आठ घंटे एवरेज में आतमी को नीन होना जरूरी है चे से आठ घंटा कुछ लोगो चे घंटे में हो जाता है कुछ लोगो आठ घंटे लगते है कुछ exceptional cases जो है बहुत ही कि जो चार घंटे नीन में उतना काम निभा लेते है उनकी बात में नहीं कर रहा है नीन अच्छी नहीं हाना ये मानसीक बीमारी का लक्षन होता है मगर मानसीक बीमारी नहीं होने के बावजुद भी काफी सारे लोग उनको अच्छी नीन नहीं आते तो उसके लिए क्या उपा है मैं आपको बताता हूँ वो यदि आप उसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको आराम से 6-8 घंटे के नीन रोज रात को आते जाएंगे रोज यदि आप exercise करते हो सुभ़ को या शाम को 30-40 मिनिट तो वो नीन के लिए बहुत अच्छा होता है exercise करना फिर समय जो है नीन का वो समय एक specific समय होना ज़रूरी है जैसा आइडियल टाइम जो है नीन का वो है रात को 10-12 मतलब यह जो समय इसके बीच में आपने बेड़ के उपर जाना चाहिए और 6-8 घंड़ा सोना चाहिए मगर नीन आती नहीं है ऐसे ठकान से लगती नहीं है यह आखों के उपर नीन नहीं है तो फिर बेड़ के उपर खामगाप जाने का नहीं है क्योंकि फिर आप बेड़ के उपर लेटें कि नीन नहीं आ रही है और फिर करवटे बदल रहे और नीन नहीं उससे प्राब्लम हो सभीता है कोई कहानी है साथी साथी तो वो किताब से अच्छी नियन आ सकती है और फिर किताब पढ़के आप सो सकते हो कि नीन के पहले टीवी देखने का नहीं कोई हॉरर मुवी नहीं कोई ऐसे डरावनी कहानी पढ़ने का नहीं कोई सीन देखने के नहीं है या मोबाइल के लिएंग कुछ भी एक्साइटमेंट वाली बाते करने का के नहीं कि इस से यौ एकसाइटमेंट हो जाएगा सूबिकरि जÓ है अपने काम की कोई भी चीज अपने बेड्रूम में लख जाने का नहीं हैbst जो काम की चीज है वह घर के बहार एक्टि लिए होना है क्यां काटेंशन रो मतर्न काम देंग हो आफिस का काम करने का नही Candi sa相 दंड joka कुछ भी काम करनें का मिए से mobile करने का नहीं कु dulu Voilà कुछ घरने का निन एओ ऐसोने के पहले ये आप सेनंग करके सोते हो तो ऐसा गुनगोना पानी बहुत ज्यादा गरम भी नहीं बहुत ज्यादा शंडा भी नहीं तो वह नीन के लिए अच्छा होता है कि दूद्ध पीके बदम डालके दूद्ध पीते हैं तो उससे भी अच्छी नहीं आती है कम से कम टीन घंटा पहले आपका भौजण होना जरूरी को आप 10 बजे सोते हैं तो 7 बजे आपका खानपान होना चीए उसके बाद में खानपान के नहीं हो अचिए और खाना भी रात का जो है वह हलगा फुल्का होना चीए ताकि ताकि पेट के उपर ज्यादा लोड ना है कोई भी टेंशन वाली वाते करके मतलब किसे जंजट करके जगड़ा करके डिबेट करके ऐसा करके बेड़ के उपर जाने का नहीं फिर कम से कम चार घंटे पहले नीन के चाय कॉफी सिगरेट पान या कोई भी नशीले चीज़े चार घंटे पहले लेने का नहीं है क्योंकि इसमें एक्साइटमेंन होता है ब्रेन का स्टिमिलेशन होता है और फिर नीन नहीं आती दवा तो बिलकुल लेने का नहीं कुछ लोग गोले कि ने हमको दवा दे दो तो दवा इजी लेते हैं कोई नीन की तो कोई भी दवा आप लेते हैं तो तीन हमते बाद में वह दवा का असर आने के लिए देड़ गुना दवा जाड़ा लगती है मतलब पांच मिलिग्राम क यह गोली आप खा रहे हैं जिससे आपको नेन आ रही है तो तीन हमते बाद में साड़े साथ मिलिग्राम का डोस वह दवा का लगेगा क्योंकि उसकी आदत हो जाती है तो इस तरह का आप इस्तेमाल करते हैं रोच इसा टाइम फिक्स तीन घंटे पहले खाना भीना जंजट जगडा करके बेड़ के उपर नहीं जाने का धंदे के ऑफिस की बाते बेड़ के उपर लेके जाने का नहीं है नशिली चीजे या चाय कॉफी सिगरेट तंबाकू य लेकर बेड़ के उपर जाने का नहीं या कोई भी टीवी का सीन देखके बेड़ के उपर जाने का नहीं मतलब होरर मूवीज है कोई रहस्य में कहानिया है या कोई शोज वीडियो शोज आप देख रहे है जिससे के डर लग रहा है ऐसे कोई भी चीजे देखके जाने का नह बहुत जाला डिबेट करके या कोई टेंशन लेके बेड़के पर जाने का नहीं तो यह आप करते हैं तो बहुत अच्छी नीन हो जाएगी और यदि आपकी नीन अच्छी होती है तो दूसरे दिन आपको बहुत अच्छा लगेंगा फ्रेश लगेंगा उत्थाइट आपके आजू-बाजू के काफी सारे लोगों को यह नीन की प्राबलेम होंगी यह वीडियो आप जरूर शेर कीज़ेगा लोगों को ताकि यह इस्तिमाल करते हैं तो उनको अच्छी नीन आएंगी उनकी प्रॉड़क्टिविटी उत्पाद नक्ष्यमता बढ़ेगी आप आपको अच्छा लगता है आप जरूरी सब्सक्राइब करो शेर करो लाइक करो थैंक यू वेरी मच्छ